मल्हार राव होलकर नाम तो सुना ही होगा। ये बात उस समय की है जब शिवाजी के पुत्र छत्रपति संभाजी महाराज जी के मृत्यु के बाद मराठी साम्राज्य के बुरे दिन शुरू हो गए थे। पूरे महाराष्ट्र में मुगलों का आतंक फिर से शुरू हो गया था और मराठी राज्य को जीतने का सपना औरंगजेब एक बार फिर से देखने लगा था। परंतु शिवपुत्र छत्रपति राजाराम महाराज और उनकी पत्नी महारानी ताराबाई औरंगजेब के खिलाफ लड़ने के लिए आगे बढ़े। बस इसी काल में मल्हार राव होलकर का जन्म एक dhangar के परिवार में 16 मार्च 1693 को हुआ। मल्हार जब छोटे थे, यानी मात्र 3 वर्ष की आयु में ही इनके पिता इनको छोड़कर परमधाम को चले गए। फिर पिता के मरने के उपरांत इनके रिश्तेदार इन्हें मारकर इनकी जमीन को हड़पना चाहते थे, जिसे इनकी मां ने भांप लिया और अपना गांव होल छोड़कर इनको लेकर अपने भाई भोजराज के गांव तलोदे पहुंच गई, जहां भोजराज यानी मल्हार के मामा जी पेशवा के एक अधिकारी काठाजी कदम बाड़े के अधीन 25 घुड़सवार के नायक थे। यानी भोजराज जो थे वो 25 घुड़सवारों को लीड करते थे। मल्हार जब थोड़े बड़े हुए तो इनके मामा ने इन्हें भेड़ चराने का काम सौंप दिया। जब मल्हार 8 वर्ष के हुए तब इनके साथ एक अद्भुत घटना हुई। एक दिन ऐसा हुआ कि मल्हार भेड़ चराते हुए एक पेड़ की छांव के नीचे विश्राम करने के लिए लेट गए और इनको नींद लग गई। तभी अचानक वहां एक नाग आ गया और इनके सिरहाने आकर बैठ गया। फिर कुछ देर बाद कुछ लोगों ने इसकी सूचना इनके माँ और इनके मामा को दी। सूचना पाकर इनके माँ और इनके मामा वहां पर पहुंच गए, जिसे देखकर वे डर गए और उनकी सुरक्षा की चिंता में परेशान हो गए। परंतु नाग ने बच्चों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और वह शोर सुनकर वहां से चला गया। जिसके बाद इनकी माँ ने अपने मल्हार को अपने गले से लगा लिया। तभी वहां पर खड़े एक तपस्वी संत ने कहा, यह तो इस बालक का राजयोग का प्रतीक है। उस दिन से उनके मामा का नजरिया ही बदल गया और मल्हार के नए दिन की शुरुआत हो गई।
परंतु माँ उनका भाग्य उदय नहीं देख पाई और कुछ समय बाद ही वह भी परमधाम को सिधार गई। युवा होते ही मामा इनका विवाह गौतमाबाई के साथ कर दिया और उनके प्रयत्नों से जल्द ही मल्हार राव पेशवा की सेना में 25 घुड़सवार के नायक बन गए। यह वह दौर था जब शिवाजी के पुत्र संभाजी के बलिदान के बाद बदले की आग में जलते मराठों ने मुगलों के शासक को उखाड़ फेंकने के लिए कमर कस ली थी। अभी तक के केवल वे छापा मार युद्ध करके मालवा के मुगल सूबेदारों को लूटते और परेशान करते थे, किंतु अब पेशवा ने उन्हें अधिकार करके अपने जागीर नियुक्त करना शुरू कर दिया। पेशवा बाजीराव के नेतृत्व में मराठों ने दक्षिण में गोदावरी नदी और उत्तर में गंगा नदी तक अपना राज्य विस्तार कर दिया था। सन 1728 ईस्वी में हुई हैदराबाद के निजाम के साथ मराठों की लड़ाई में मल्हार राव की महत्वपूर्ण भूमिका रही। मल्हार राव ने अपनी छोटी सी टुकड़ी के दम पर निजाम को मिलने वाले मुगलों की रसद को रोक दिया, जिसकी वजह से निजाम को हराने में पेशवा को मदद मिली। इससे मल्हार राव का जनता में प्रभाव बढ़ता ही चला गया और जनता इन योद्धाओं को अपना मुक्तिदाता मानने लगी। देखते देखते मराठा साम्राज्य की जड़ें मालवा में गहरी से और गहरी होती चली गई। इस तरह से मल्हार ने उत्तर की मुहिम में अपने असामान्य पराक्रम और नेतृत्व क्षमता का डंका बजाया। यह गुण बाजीराव के ध्यान में आया और उन्होंने पेशवा रहते वक्त सन 1729 में मल्हार राव को मालवा का सूबेदार बना दिया। मल्हार का ज़्यादातर समय युद्ध भूमि में ही बीतता था। मल्हार राव के पुत्र खांडेराव काफ़ी हद तक जिद्दी थे। उनका राजकाज में भी उनका कोई ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। अतः वे एक ऐसी पुत्री खोज रहे थे, एक ऐसी पुत्र वधू खोज रहे थे जो उनके बेटे को राजकाज संभालने की प्रेरणा दे और स्वयं भी राज्य संभाल सके। मालवा का शासक बनने के तकरीबन 2 वर्ष के बाद वे जब सन 1734 में जब मल्हार राव इंदौर से पुणे जा रहे थे, तब चौंडी गांव के मंदिर में सायकाल आरती के समय उनकी नज़र एक 9 वर्ष की बालिका पर पड़ी। वे उनकी संस्कार और दैवी आभा को पहचान गए और गांव के पटेल मनकोजी शिंदे की पुत्री को अपनी पुत्र वधू बनाने का उन्होंने निश्चय कर लिया। मल्हार राव के पुत्र खांडेराव का विवाह अहिल्याबाई के साथ हो गया। मल्हार राव अहिल्याबाई को अपनी कन्या की ही भांति प्रेम करते थे।
इधर भोपाल में सन 1737 में मल्हार राव ने निजाम को परास्त किया। चिमाजी अप्पा के नेतृत्व में सन 1739 को हुई लड़ाई में पुर्तगीज के इलाके के वर्चस्व को मल्हार राव ने नष्ट कर दिया। सन 1748 में रोहिलास को खत्म करने का कारनामा भी मल्हार राव ने करके दिखाया। इससे मालवा में मल्हार राव का वर्चस्व और बढ़ता चला गया। इनका वर्चस्व उत्तर भारत में इतना बढ़ गया था कि इनके आते ही शत्रु मल्हार आया मल्हार आया कहते हुए शत्रु भाग खड़े होते थे और इनका नाम लेते ही शत्रु कांपने लगते थे। सन 1754 में इनके पुत्र खांडेराव के निधन हो गया। इनके मरने के बाद अहिल्याबाई पति वियोग में सती होने के लिए निकल पड़ी, जिसे देखकर मल्हार ने इन्हें रोक लिया और पुत्र के दुख से संवरते हुए धीरे धीरे मल्हार राव एक बार फिर से अपने स्वराज के काम में लग गए। सन 1758 में पेशवा नाना साहेब के काल में मराठी साम्राज्य ने अटक पार तक झंडा लहराया। सन 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में मल्हार राव का सहभाग था। इस युद्ध के बाद मराठी साम्राज्य की बिगड़ी हुई हालत को मल्हार राव ने पेशवा माधवराव के साथ मिलकर सुधारी। 20 मई सन 1666 में एक मुहिम पर जाते वक्त वीर मल्हार राव होलकर 73 साल की उम्र में इन्हें वीर गति प्राप्त हुई और मराठी साम्राज्य का एक अतुल्य स्तंभ हमेशा हमेशा के लिए चला गया। अपने जीवन काल में इन्होंने 4 पेशवाओं के कार्यकाल को देखा। मराठी साम्राज्य को आगे बढ़ाने में मल्हार राव होलकर का बड़ा हाथ था।
इसके साथ मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। आपने अपने समाज के इतिहास को जानने के लिए मुझे इतना समय दिया, thank you so much. और अपने समाज के इसी तरह से और सारी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।